केंद्रीय बजट 2024-25 23 जुलाई को पेश किया जाएगा। इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। बजट से संबंधित डॉक्यूमेंट्स की प्रिंटिंग भी शुरू हो चुकी है। केंद्रीय कर्मचारियों के संगठन आठवें वेतन आयोग की मांग को फिर से उठा रहे हैं। यह आयोग केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के वेतन, पेंशन और भत्तों में संशोधन करेगा। इन मांगों के बावजूद सरकार ने अब तक कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की है। लेकिन ये सवाल बार-बार उठ रहे हैं कि क्या सरकार वाकई इस बजट में उन्हें कोई तोहफा दे सकती है। Confederation of Central Government Employees and Workers of JCM की राष्ट्रीय परिषद एक साथ मिलकर सरकार पर आठवें वेतन आयोग के गठन के लिए दबाव बना रहे हैं। कन्फेडरेशन के महासचिव एस बी यादव ने कैबिनेट सचिव को पत्र लिखकर आठवें वेतन आयोग के गठन की मांग की है। उन्होंने ओल्ड पेंशन स्कीम को बहाल करने और कोविड 19 महामारी के दौरान रोके गए 18 महीने के महँगाई भत्ते और महँगाई राहत को जारी करने की भी मांग की है। आमतौर पर केंद्रीय कर्मचारियों के लिए वेतन आयोग हर 10 साल में गठित किए जाते हैं। पिछला यानी सातवां वेतन आयोग पूर्व सीएम मनमोहन सिंह की सरकार द्वारा 28 फरवरी 2014 को गठित किया गया था। इसने 19 नवंबर 2015 को अपनी रिपोर्ट पेश की। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशें 1 जनवरी 2016 को लागू हुई। इस पैटर्न के हिसाब से अगले यानी आठवें वेतन आयोग की सिफारिशें 1 जनवरी 2026 से लागू होनी चाहिए, लेकिन अब तक उसके गठन का ऐलान नहीं हुआ है। यही वजह है कि कर्मचारी संघ सरकार से जल्द कार्रवाई करने का आग्रह कर रहे हैं। केंद्र सरकार के एक करोड़ से अधिक कर्मचारी और पेंशन भोगी इस घोषणा का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आने वाला बजट PM Modi की सरकार के लगातार तीसरे कार्यकाल का पहला बजट होगा। नए वेतन आयोग की समय सीमा भी नजदीक आ रही है, इसलिए सरकार कम से कम इसके लिए तैयारी शुरू करने के संकेत दे सकती है। इसे तुरंत लागू करने से अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिल सकता है, लेकिन सरकारी खजाने पर दबाव भी पड़ेगा। ऐसे में अधिकांश जानकारों का मानना है कि आठवें वेतन आयोग की जरूरत तो है, लेकिन बजट 2024 में इसकी घोषणा किए जाने की संभावना कम ही है। केंद्र सरकार के कर्मचारी और पेंशन पाने वाले आठवें वेतन आयोग के अलावा कई और मांगे भी कर रहे हैं। कर्मचारी परिसंघ कुछ प्रमुख मांगे हैं। कर्मचारी चाहते हैं कि नेशनल पेंशन सिस्टम यानी एनपीएस को खत्म करके ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू किया जाए। केंद्रीय कर्मचारी कोविड 19 महामारी के दौरान रोके गए 18 महीने के डीए डीआर को जारी करने की मांग कर रहे हैं। कर्मचारी चाहते हैं कि अनुकंपा नियुक्तियों पर लगी 5% की लिमिट खत्म हो जाए। विभिन्न विभागों में खाली पड़े सभी पदों को भरने की मांग भी कर्मचारी संघ कर रहे हैं। कर्मचारी चाहते हैं कि कैजुअल कॉन्ट्रैक्ट और जीडीएस वर्कर्स को रेगुलर किया जाए और केंद्र सरकार के तहत आने वाले ऑटोनॉमस बॉडीज के कर्मचारियों को भी केंद्रीय कर्मचारियों के बराबर का दर्जा दिया जाए। बता दें कि केंद्र सरकार के कर्मचारी और पेंशन भोगी आठवें वेतन आयोग के बारे में किसी भी घोषणा का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन सरकार इस बजट में उनकी इन मांगों पर क्या फैसला करेगी ये फिलहाल साफ नहीं है। इस बारे में सरकार का कोई भी निर्णय उसकी प्राथमिकताओं और सरकारी खजाने की स्थिति पर निर्भर करेगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
news State अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए news State के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।